नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले ही दोस्वों एक एक शब्द अगर सच ना हो तो फिर कहना एक भी शब्द अगर गलत हो तो फिर कहना जी दोस्वों हम आपको बता दी कि आपकी राज़ शवालों शी हमें भरबर का यही शवाल आते हैं कि गुरू जी हमारे जुनकाल में जो प्रिशानी चल रही है उनका आखिर क्या शुमधान है हमें उपाई बताईए आकिर क्यों हमारे जुनकाल में प्रिशानी आ रही है आकिर कौन सा वज़ा है ताकि हमार बहुआ हुआ हैे। बहुआ हैं प्रतनिकी हैं है लेकिन कोई भी काम हमारा बन नहीं रहाए। जोनकाल में अब शारे रास्ते ही बंध हो गये हैं. दोस्थोपी तरена प्रेश्टन हैं कि वनारी कमेंट बोक्ष में पूछ जाते हैं तो दोस्मोफ आज कि इस इस वीडियो को आप भूल कर मिश्मत किईयगों कि दोस्मोफ शबी विए प्लब के लिए हम भूधी मेहनत च magnes वहाती शमय के बाद आपके लिए इतना महत्मौ लिए लेकर के आए है Razove 여avay की जुनकाल की एक एक शब्द शच बताने वाले हैं और दोस्तों इस वीडियो का एक एक शब्द आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्पन होगी अगर आप इन्हें शमय निकाल कर किसी जगह बेट कर अंध तक देख लेंगे दोस्तों आप यह बास सुझ पाएंगे कि आपक शबी की जानकरिया आपको प्राप्त होगी तो दोस्तों वीडियो को अंध तक दिखेगा उश्य पहले दोस्तों जोई भग्द वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दे लिखेगा गुरू जी का और माता रानी का शीद आशिरबात प्राप कर तुम इतना जरूर लिखेगा और यदि आप चनल पर भी नए है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथे बैल आइकन को प्रेश करके और पर श्लेट कर दें तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों हम आप शुभी को बता दें कि आपके लाभाव के श्व आप अपने जिवनकाल में कभी कभी नयाय करते करते इमोशनी बहुत ज़्यादा ठक जाते हैं इस आपकी जुन में अक्षर देखा गया है इसलिए दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आखिर किश्मत खुलेगा आपकी किश्मत का ताला आखिर कब खुलेगा आपको श शंगर्शो तो किश्मत बदलने में वक्त लग जाता है शमय लग जाता है जोनमें शंगर्श कम करने के लिए आपको क्या करना चाहिए ताकि अपनी लाइफ में आप भी कुछ बन सके अपना केरियर बना शकें दुसरी तरह दोस्तों जोतिश में यह का गया है कि आपकी ज किशी लोती राशी है जो की शबी राशियों में राज करती है और सबसे ज़्यदा भागिशाली राशी भी होती है हम यह भी आपको बताना चाहेंगे कि दूस्तों मनुष्य जब जनम लेता है तो सब की जिन्दगी में दुक आती है यह बात अलग होता है कि कि किशी को जिके के दो पहली होते हैं आपकी जुनकाल में भी अधिक शंगर्शे बहुत ही अधिक तकलीपों से आप जूज रहे हैं तो दोसों आप भगवान शुनदेप के कुछ उपाएं को करके अपने जीवन को शफल अवश बना शकते हैं इसलिए दोसों आप शुभा उठकर भ आपको लाइफ में जो शंगर्श आप देख रहे हैं दोसों वह धीरे-धीरे कम होता जाएगा और जुनकाल में आपको शुफलता की नई किरन देखेगी दोसों एक पार एशा करके आप जरूर देखेगा इसके अलावा हम आपको बता दे कि भगवान शुनदेप के कुछ चूपाए इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जब दोसों इन्हें आप ध्यांश देखेगा तो दोसों आएए बात करते हैं दोसों में आप बात भी जानते हैं कि यश में आपको गुटन से महशुष हो रही है आप खुद को अकेला महशुष कर रहे हैं आप पु जिन्दगी में प्रिशानियों को पार करने के बाद यहां तक आगर आप पहुंसे हैं तो दोसों यह जो बुरा शुमय है यह भी गुजर ही जाएगा जें दोसों हम मानते हैं कि आपकी जिन्दगी में कुछ ज्यादा ही गलत हुआ है पर जब तक गलत का पुश्रमना नही करोगे तो दोसों सही का पहचान आपको केश होगी इतनी शारी प्रिशनियां आपको दुख देने के लिए नहीं बलकि दोसों आपको शिक देने के लिए आती है दोसों यह जो शारी दुख है जो आपके जिनकाल में आते हैं दोसों यह आपको कुछ बनने के लिए कहते है जो दोसों कई लोग केरियर को लेकर बहुत ज़्यादा हार मन जाते ही दोसों कुछ तो एशे होते हैं कि वह पूरी तरह तुट जाते ही जिसे मानो जीने का कोई मक्षद ही नहीं है शारी उम्मिद्य ही खत्म हो गई है दोसों आप शुभी को बता दे चिया आपने कभी शोचा है कि आपके शाथ एशा क्यूँ होता है कि दोसों आप कई बार सब कुछ दाओपर लगा देते हैं और किशी एक इन्सान को अपने जिन्दिये में मज़ा बना लेते हैं और दोसों तब आपकी जिन खत्री में आ जाती है कि दोस्तों जिस इंसान के लिए आप सब कुछ छोड़ने के लिए तयार रहते हैं वहीं इंसान किसी और चीज के लिए आपको छोड़ कर चला जाता है और दोस्तों इसलिए होता है क्योंकि आप उनकी नज्रों में उस इंसान की नज्रों में अपने इमेज को गिरा रखें और दोस्तों जब आप खुद अपने आपको बेलीउ नहीं करेंगे तो दोस्तों डूसरा वेक्टिक केश्य đều आपका वैल्यॉ करेंगे दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिए कि आपका मन जिस काम में हैं आपको वही काम करना चाहिए सिर्फ आप वही करें जो आपको दिल कहता है दोस्तों दुनिया क्या कहती है इन बातों पर आप बिल्कुल भी ध्यान ना दें दोस्तों आप decisions को आपके जुनकाल में जो आपके अंदर की टैलेंट है उसे अब दुनिया के शामने लेकर आई उसे बाहर निकालने की आप अवश्च कोशिश करें मेहनत करें फिर आप देखेंगे कि जो कल आपका शपना था वह हकीकत में शच हो गया है और वह शब कुछ आपको मिल गया है जे दोसों आपकी राष्व के अशाद इस आख्षर देखा गया है कि आप जिस काम में हाथ डालते हैं वह काम बनते बनते भी गड़ जाता है दोसों और आप नोकरी करते ही और अगर आपका काम पूरा नहीं हो पाता तो दोसों इसे में आप एक छोटा शूपाय अवस्ष करें जब दोस्व आपको बता दें कि जब भी आप काम की शुरुआत करें तो दोस्व आप उस दिन सुबह अश्णान करने से पहले पानी में एक चुटकी हल्दी डाल दें और अश्णान करें उसके बाद आप हनुमान चलिश्चा का फाट करें और आप शोयंग देखेंगे कि आप जिश काम के लिए बाहर जा रहे हैं वह काम आपका बन जाएगा इक शिशाद दोस्व एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप घर्षे बाहर निकलें तो दोस्व दाया पाउ घर्षे बाहर रखें और जब भी घर्षे अंदर आएं तो दोस्व अपने बाएं पैर को अंदर रखें जैसे क्या होगा दोस्तों यह उपाई करने के बाद आपको उशफलता जरू मिलेगी और आप जिसकाम के लिए जाएंगे वह काम आपका जरूर पुरा होगा जरूर ही बन इसलिए दोस्वों आप भी शुपाय को जरूर करेगा इसके शाती अपने जियोन में थोड़ी शी शावधनिया भी आपको अब रखना चाहिए जैंदोसों जो लोग आपके शाथ छोड़ दिये हैं जो लोग आपको पिछलिश में दोखे दे दिये हैं दोसों उन्हें दोब लोग के शात्रिस्ता अभी तोड़ दिजी जे दोस ये आपके लिए बहुत यच् echt रहेगा जो वक्तपर आपका शात नहीं देती और आपने उनका हमेशा साथ दिया होता है दोस्वों बुरे वक्त में आप उनके शाहत खड़े रहे हैं लेकिन जब आपकी बारी आती है मुश्किल समय में जब आप उनको याद करते हैं तो दोस्वों आप क्या पाते हैं कि वह व्यक्ति आप शीर नजरें चुराने लगता है और कहीं और चला जाता है दोस्वों एशे में आपको पूरा लगता है तो दोस्वों अब आपको इन शबी बातों पर गौर करने का भी वक्त आ गया है मुह में राम बगल में चुरी वाले लोगों शे अब आपको बसना होगा चाहे दोसों ये आपकी कोई अपना रिष्टेदार हो कितना भी करीबी हो दोसों इनसे आपको बिल्कुल भी रिष्टार नहीं रखना है जे दोसों दोसों यदि आप एशा करेंगे तो उन्हें भी इस बात की एशास होगी कि यह इशान हमारे बगेर भी रह शकता है जा दोसों तो दोसों अक्षर लोग के दिल में अगर आप उन्षे बात्चित करते हैं तो उनके अंदर घमंड आ जाता है आप उन्षे मिलने की कोशिश करते हैं तो दोसों यह शी लोग घमंड करने लगते हैं इन बातों को थोड़ा शाग आप अपनी जिन्दगी में ध्यान रखें तो यह दोसों आप शिवी को बताते हैं कि आखिर आपकी राशी वालों की किशमत किश उमर में खुलती है आखिर आपको शफलता कब मिलती है जिया दोसों लेकिन दोस्तों एशा नहीं है कि आप इन सब बातों को जान कर मेहनत ही करना चुड़ दे कि आपको शवलता तो अवशी मिलेगा अगर आप मेहनत नहीं करते हैं भाग के भरुशे बेड़ते हैं कि बगवान हमारी घर में कुछ पेशा फैंक दे तो एशा बिल्कुल भी नही होगा दोस्तों आपको मेहनत तो करने ही पड़ेगी कर्मों की गतिश रब्तार शे आपको आगे बढ़ना होगा हर कारे को आपको सोच समझ कर करना होगा और वहीं काम और दोस्तों वहीं काम करना होगा जिनमें आपका इंट्रेश होता है जिए दोस्तों जो आप कर शकते ह दुनिया की परवाह ना करें दोस्तों हम आपको फिर दोबारा वही बात कहते हैं कि किशी बात की आप परवाह बिल्कुल ना करें शिप वही काम करें जो आपको अच्छा लगता है जन्देश में आप शफल हो शकते हैं और अगर आप एस्षा करेंगे तो दोस्वों शफलता आपको जरूर मिलेगी दोस्वों आपको बता दें कि 27, 32 और शंताउन शाल के उमर में इन राशी वाली लोग को मकान का लाब जरूर मिल जाता है और दोस्वों यह लोग बिवा के बाद खुब संपती भी कमाते हैं यह शंपती खरीदी भी लेते हैं बिवा के बाद इनको अधिक शंपती का लाब मिलता है और दोस्तों यदि आपको एशा लगता है कि आपके जुनकाल में शब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है तो दोस्तों आपको एश में एक एश उपाय करना चाहिए जिनसे शंपति का लाप आपको पराप्त हो जाए जै दोस्तों आपको हर शनिवार के दिन शर्सों के तेल का दिपक पी पल की पेड़ के नीचे जलाना चाहिए दोस्तों आप पीपल के पेड़ की नीचे जब यह शक्रसों के तेल का मंनौ कम दे बश्में जरूर बोलें इसे दोस्वों आपको कमया भी जरूर मिलेगी और इसके बाद दोस्वों आपको बता दें कि इस राशी के जो लोग होते हैं अकाश्मि धनलाब 19 22 28 और 47 वर्ष की उमर में प्राप्त होती हैं दोस्वों इसे उमर में आप शिभी को काश्मिक जरूर ही प्राप्त होते हैं जा दोस्वों चाहिए धनलाब आपको किशी महिला की तरफ से प्राप्त हो या फिर किशी पूरुच के पक्ष से आपको प्राप्त हो लेकिन यह आकाश्मिक धनलाब आपको जरूर ही प्राप्त होते हैं दोस्वों अगर आपको लगता है कि उम्र होने के बाद भी आपको अभी तक अपने जुन में काफी शुंकर्ष करना पड़ रहा है आपको तरक्यी नहीं मिल रहा है धलाब नहीं हो पा रहा है आपकी उम्र गजर रही है और आपको कुछ हाशिल भी नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप लोग हर शुबह भगवान- जल अवाशीर करें दोस्तों अपने जल में थोड़ी सि मिस्तिरि आप अवश मिला लें और भगवान शुल् से अरपीद करें मन में ही अपनी मनों कामनों को कहें जो आपके अंदर हैवैंаю कहते वे कि तड़ा दें सब्सक्राइब से आपके शाथ होने वाली जो भी खर्षी है वो अकम करेंगे और इसके शाथ दोस्तों आपको एक उपाय हम बता दे कि अगर आपको कामयाभी हाशिल करनी है तो दोस्तों गुरुवार के दिन आप केले के दान करें दोस्तों हमेशा दो या चार दोस्तों ध्यान रखें कि एक तो केला आप बिल्कुल भी दान ना करें। दोसों हमेशा 2-4-6 केले का ही आप दान करें। यसे विशिश लाप की प्राप्ति होती है। और दोसों धन प्राप्त भी इन्श होता है। यसे साथ दोसों मंगलवार के दिन आप अपनी आखों में काजल लगा शकते हैं। यसे और उनमें पद्वनती नहीं मिल रही है तो इशा करन शे आपको पद्वनती भी अवश मिलेगी। शाथी एक शाद वशा में आपको अच्छी ख़बर भी और धन की प्राप्ति भी अवश होगी। दोसों आप आशे ही अपने जुनकाल में उपाय को करें। और शाद दोस